United Forum of Bank Union की अगवाई में 10 लाख बैंक करमचारी और बैंक के अन्य अधिकारियों द्वारा वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर हर्ताल की गई इस हर्ताल के चलते पंजाब के जलंधर शहर में भी सभी बैंक करमचारियों ने अपनी मांगो की पूर्ती हेतु अमरित लाल की अध्यक्षता में एक रोशमार्च निकाला इस दोरान बैंक करमचारियों का कहना है कि सरकार द्वारा किया गया वेतन समझोता 31 अक्तूबर को खत्म हो गया है जिसके बाद 1 नवंबर से सरकार द्वारा वेतन में व्रिधी की जानी थी लेकिन बैंक प्रिशासन द्वारा वो नहीं किया गया जिसके चलते ये हरताल की गई है करमचारियों ने कहा कि बढ़ती महंगाई के इस दौर में उनके द्वारा की जा रही ये मांग बिल्कुल उचित है इसलिए उनकी और से सरकार से अफील की जा रही है कि वे जल्द से जल्द ये वेतन समझाता कर ले यदि ऐसा नहीं होता तो करमचारी अनिश्चित काली इन हरताल पर भी जा सकते हैं इस मौके पर पवन बसी अशोक सरादिया सहित अन बैंक करमचारी भी उपस्तित थे आतम हो गया कि पर सो एक नवंबर दो ह्यार बारा तुँ साधियां तरखहां दे विछ वदा हुना सी जेडा के नहीं कीता गया असी 25 परसेंट वदेदी मंग का रहा सी अते सरकार ने जादके सिर्फ 11 परसेंट वदा कारना मन्या सी 85% दी मांगनू 33% दी लेंदा पर सरकार जेडिया ओ 11% तो अगे बदनू तियार नहीं है आज इन्नी में गाई है इन्फलेशन है सिकेदा पसार है ओदे तैत जेडियां असली उजरता है ओदी कीमत दिन बदिन कट दी जा रही है